आज हम लोग मीन farm जो सुपौल के पिपरा बाजार के बगल में लक्ष्मीपुर पंचायत में है, वहाँ पर तकनीकी सहयोग दे रहे हैं पूर्व जिला कृषि पदाधिकारी किशनगंज श्री प्रवीण कुमार झा जी। आज हम उनसे बात करेंगे कि इनके मन में यह कैसे विचार आया कि ये इतना बड़ा समेकित कृषि के लिए यह कार्यक्रम शुरू करें। आपको बता दूं कि यहाँ पर एक साथ मछली पालन, डेयरी पालन, खरगोश पालन, जैविक कृषि कैसे किया जाए, shade net house, poly net house, मतलब एक तरह से कृषि जो हम लोगों के जीवन में एक महत्वपूर्ण योगदान देता है हमारे विकास में, क्योंकि कृषि के बिना हम लोग जिंदा नहीं रह सकते। जब हम खाना नहीं खाएंगे तो जिंदा नहीं रह पाएंगे। तो कैसे आमजनों को स्वच्छ भोजन मिले, स्वच्छ कृषि मिले, कैसे किसानों को उनके द्वारा किए गए खेती पर सही से आय प्राप्त हो, इस सन इसके बारे में आज हम लोग चर्चा के लिए बैठे हैं। तो हम स्वागत करते हैं अपने चैनल पर श्री प्रवीण कुमार झा जी का, और हम इनसे आज कुछ सवाल करेंगे जिसका ये जवाब देंगे और इनके द्वारा ये इनके तकनीकी सहयोग से जो चल रहा है उसके बारे में आपको विस्तृत जानकारी देंगे। जी
धन्यवाद। जब मैं सुपौल में जिला कृषि पदाधिकारी था, उसी समय 2018 में उद्यान की योजना से शेडनेट की योजना आई। लगभग 25 लाख रुपए लागत की वह योजना 75 प्रतिशत अनुदान पर हमने इस जिला के किशनपुर प्रखंड अंतर्गत राजपुर गांव के एक प्रगतिशील किसान श्री भोला मंडल जी को, और उनको जब मैं देखा कि जब उन्होंने शिमला मिर्च लगाया तो जो शिमला मिर्च यहाँ सौ रुपया केजी में मिलता था, बाहर से आने वाला शिमला मिर्च, इनका शिमला मिर्च जब जाना आरंभ हुआ तो उपभोक्ता को, खाने वाले को कुछ राहत मिली, कम कीमत पर उनको मिलना आरंभ हुआ और इनका भी शिमला मिर्च का डिमांड बहुत ज्यादा होने लगा। फिर दूसरे साल हमने वीरपुर प्रखंड के प्रगतिशील किसान भिखारी मंडल जी को आग्रह किया कि आप आवेदन करें और उन्होंने एक शेड नेट लिया। और मैं जिला कृषि पदाधिकारी के रूप में यह अनुभव करता रहा कि हमारे किसान भाई, कोई किसान दूध उत्पादन के क्षेत्र में डेयरी farm खोले हुए हैं, कोई मुर्गी पालन कर रहे हैं, कोई मछली उत्पादन कर रहे हैं, लेकिन एक जगह यदि सारा चीज हो और समूह में किसान इस कार्य को करे तो एक छोटा सा उदाहरण भी बन सकता है, यही विचार मेरे मन में आया। और 2018 में मैं पिपरा प्रखंड के चार किसान को तैयार किया। हालाँकि तैयार करने में दो चार पाँच महीना लग गया, क्योंकि उनको विश्वास नहीं हो रहा था कि क्या होगा। हमने कहा कि केवल आप जमीन खोजिए एक जगह, यदि आपकी अपनी जमीन सबों की एक जगह तो है नहीं, लीज पर कोई दे तो। और जब वो लोग मेहनत किए, कहीं कहीं उन लोगों के साथ हम भी गए, लेकिन पिपरा में उनको एक जगह, अब मैं नाम भूल रहा हूं, अब वो स्वर्गीय भी हो गए चौधरी जी पिपरा बाजार के, उनका एक ही जगह साढ़े बारह एकड़ जमीन वो तैयार हो गए देने के लिए। और वह साढ़े बारह एकड़ चारों किसान, कोई अढ़ाई एकड़ कोई तीन एकड़ ऐसे करके लीज कराए, रजिस्टर्ड लीज इक्कीस साल के लिए। हालाँकि अब वर्तमान में अढ़ाई एकड़ और बढ़ गया, बगल वाले किसान इनको दे दिए, एक किसान का जमीन था वो भी दे दिए, वो भी ये लोग लीज करवा लिए। कुल अभी पंद्रह एकड़ है। मैं कुछ नहीं किया, मैं केवल मत्स्य विभाग से संपर्क स्थापित किया, जिला गब विकास पदाधिकारी से संपर्क स्थापित किया। चूंकि मैं जिला कृषि पदाधिकारी खुद था तो उद्यान निदेशालय से संपर्क स्थापित किया और इन सभी किसानों के जमीन पर उस विभाग की योजनाओं को लाभ लेने के लिए आवेदन करवाया। और आज के दिन में यहाँ तीन हेक्टेयर में तीन किसान का अलग-अलग एक ही कैंपस में कोसी बेसिन योजना से तालाब है। एक किसान का जिला गब विकास पदाधिकारी के यहाँ से दस गाय की अंतिम योजना थी उस वित्तीय वर्ष में, अब तो दो गाय और चार गाय की योजना आ रही है, वो हमने दिलवाया। और आज अब देख सकते हैं कि उस दस गाय से तेरह गाय, दो मुर्रा भैंस, छह सात उसके बच्चे भी हैं। उद्यान निदेशालय से संपर्क स्थापित कर दो पॉली हाउस हमने दिलवाया, चौदह सौ स्क्वायर फीट और सोलह सौ स्क्वायर फीट का। और जिला कृषि पदाधिकारी के यहाँ जो स्कीम आया था शेडनेट का, माफ करेंगे उद्यान में, वो शेडनेट में दिलवाया। और आज उन्हीं किसानों के जमीन में से पचहत्तर फीट लंबा और पैंतीस फीट चौड़ा जमीन मैं खुद अपने लिए पाँच सौ रुपया महीने के भाड़े पर ले लिया हूं, क्योंकि मैं अब सेवानिवृत्त हो गया हूं तीस अप्रैल को। और मैं अपना खरगोश पालन, वाणिज्यिक खरगोश पालन, कॉमर्शियल रैबिट farming जस्ट दस दिन पहले कंटेक्ट farming पर स्टार्ट किया हूं। वो अजमेर में वो रहते हैं, आनंद कुमार सिंह। पूरे भारत में पिछले दस ग्यारह साल से सात आठ राज्य में खरगोश पालन के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, किसानों से खरगोश पालन करवा रहे हैं। मैं भी उनका आरंभ किया हूँ और मुझे उम्मीद है कि इस खरगोश पालन से मुझे भी आमदनी होगी, व्यक्तिगत आमदनी, और यदि यह अच्छा होगा तो इस समूह के जो चार किसान हैं, इनकी भी कुछ जमीन बची हुई है, यहाँ पर भी दस पिंजरा से हम एग्रीमेंट करा के आरंभ कराएंगे। बहुत अच्छा मुझे लग रहा है कि सेवानिवृत्ति के बाद इन लोगों ने मुझे यहाँ एक स्टाफ के रूप में रखा, मैं सहर्ष स्वीकार किया और पच्चीस हजार में कोई हिचक नहीं है मुझे कहने में, मैं पच्चीस हजार रुपये महीने पर इस समूह के किसान का एक स्टाफ हूं। अभी अपने लिए भी आरंभ किया हूं, समूह के कार्य का देखरेख कर रहा हूं। अनुभव तो उतना नहीं है, लेकिन मेरे समय में जो agriculture कोऑर्डिनेटर थे, आज अनुमंडल मत्स्य पदाधिकारी हो गए हैं मधेपुरा में, उनका सहयोग लेता हूं। उनको भी बुला के मैं यहाँ मछली पालन के क्षेत्र में तकनीकी ज्ञान वो देते हैं। पॉली हाउस शेडनेट में विभाग से संपर्क स्थापित करके, जिला उद्यान पदाधिकारी से संपर्क स्थापित करके, जो कि अब सहायक निदेशक उद्यान कहलाते हैं। मैं शिमला मिर्च यहाँ डलवाया था, टमाटर अच्छा हुआ था और इस बार टमाटर लगना आरंभ हो गया है। शिमला मिर्च का बीज एक दो दिन में आ जाएगा और इस सामने वाले पॉली हाउस में शिमला मिर्च लगेगा। गर्मी महीने में इसमें ओल में लगाऊंगा। पपीता एक बार अच्छा दिया। कुल मिला के मैं कह सकता हूं कि चारों किसान काफी संतुष्ट हैं। और सबसे बड़ी बात है, अपनी जमीन तो है नहीं, एक पैसा पूंजी नहीं लगने दिया मैं। पहला तालाब जो खुदाई हुआ, उस तालाब का मट्टी बेच के और सरकार का अनुदान चार लाख सत्तर हजार, लगभग साढ़े तीन पौने चार लाख का मट्टी भी बिका। उसी से स्पॉन आया, मछली का जीरा जिसको कहते हैं, रायगंज से लोग मंगवाए, दाना मंगवाए और कार्य आरंभ हुआ। फिर उसी वित्तीय वर्ष में दूसरे लाभुक को भी स्वीकृति मिल गई, वहां भी चार लाख सत्तर हजार मिला और साढ़े तीन पौने चार लाख का वहां भी मिट्टी बिका। इस तरह तीसरा तालाब अभी छह महीना पहले इस वित्तीय वर्ष में स्वीकृत हुआ है और इसमें तीन लाख अठारह अठहत्तर हजार का मिट्टी सामने आधा किलोमीटर सामने जो रेलवे का कार्य चल रहा है, रेल लाइन बन रहा है, वहां बिका और तिरासी हजार का मट्टी लोकल में tractor से लोग ले गए खरीद के और चार लाख सत्तर हजार अनुमान अनुदान भी प्राप्त हुआ। इसी अनुदान की राशि को रोटेट करके मछली बेच के, दूध बेच के जो भी पैसा होता रहा, चारों किसान में से कोई किसान अब तक एक पैसा मुनाफा नहीं लिए हैं। और मैं धन्यवाद देता हूं चारों किसान को कि मैं जिला कृषि पदाधिकारी था उस समय और ये मेरी बात को मानते थे, सारा हिसाब किताब ये व्हाट्सएप पर हमको भेजते थे, मेरा सलाह लेते थे। और आज तो मैं इनका स्टाफ हो गया हूं और मैं देख रहा हूं पूरा लेखा जोखा इनका। सरकारी योजनाओं में जो कैश बुक, जिस तरह से subsidiary cash book, general cash book, contingent register, advance register, अस्थाई भंडार पंजी और अस्थाई भंडार पंजी, सबका मेंटेन करते हुए मैं मंथली क्लोज करता हूं और मार्च क्लोजिंग भी करता हूं। और इस मार्च क्लोजिंग में मैं निश्चित ही अच्छा मुनाफा इन चारों किसान को बराबर हिस्सा में, क्योंकि चारों बराबर हिस्सा के हकदार हैं। सौ रुपया अगर मुनाफा होगा तो पच्चीस पच्चीस रुपया इन चारों के खाते में जाएगा। और माँ काली मीन farm इसका नाम है। बहुत जल्द दशहरा के बाद इसका रजिस्ट्रेशन मैं करवाने जा रहा हूं। और आगे मैं शंकर ठाकुर जी को मैं धन्यवाद देता हूं कि जिन्होंने मुझे एक सुझाव दिया कि खरगोश पालन में स्टैंड के नीचे कड़कनाथ मुर्गा या देसी मुर्गा करें, मैं वो भी करूंगा। बकरी पालन भी इन लोगों से स्टार्ट कराऊंगा। और इस तरह इसको देख के सुपौल जिला या अगल बगल के जिला के अन्य किसान भी अगर आगे आए तो उनको भी मैं सहयोग करने के लिए तैयार हूं। धन्यवाद।
चलिए अब हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर क्या क्या है घूम।